हेलो गुडीवनिंग नमस्ते साथियो सबसे पहले तो आपको बधाई देना चाहता हूँ धन्यवाद देना चाहता हूँ और एक छोटी सी माफी भी मागनी है बधाई इसके लिए कि आपने S.S.C. का संघर्ष जिस हिम्मत से जिस शिद्दत से जिस जुनून से चलाया उसने पूरे देश में एक नई लहर पैदा की है मुझे पता लगा कल आपने इतनी बढ़िया रैली की इतने विद्द्यार्थी आए इतने युवा आए और सच के साथ युवा खड़े हैं ये पता लगा धन्यवाद आपके उन तमाम टीचर्ज को जो इस संघर्ष में साथ में बैठे जिनोंने उपवास किया एक दिन का शिक्षक जब साथ हो जाए तो समझिए सच आपके साथ है क्योंकि गुरु ग्यान का ज़िया है वो जुड़े उन सब गुरुजन को मेरा सलाम और माफी इसलिए कि मैं पहुत नहीं सका पहले दिन तक से मैं आपके साथ रहा हूँ जब जब आपने बुलाया मैं रहा हूँ कल के लिए कई साथियों का संदेश आया लेकिन क्या करूँ मैं तेलंगाना के एक छोटे से कस्बे के अंदर घूम रहा था पिछला सब्ताह भर मैं पटना, हैदराबाद, करनाटका, तेलंगाना अलग लग जगें घूमता रहा हूँ किसानों की मंडियों में देखने के लिए किसान की अवस्था क्या है इसलिए चाहते वे भी कल आपके पास आ नहीं पाया लेकिन बाहर घूमने का एक फायदा हुआ पटना में जब गया, तो वहां गांधी मैदान में आपके साथ ही बैठे हुए थे S.S.C. आंदोलंग के समर्थन में और क्या जोश था, क्या उटसा था आपको पता नहीं आप लोगों के प्रयास ने देश भर में जो उटसा भरा है मैं दो दिन पहले लखनव भी गया था वहां लखनव के साथियों में, इलाबाद से कुछ लोग आये थे फिर हैदराबाद गया, वहां के युवाओं में आप लोगों ने जितना एक विश्वास भर दिया है दोनों बात कि कुछ गलत हो रहा है लेकिन सिर्फ काफी ने, गलत हो रहा है शिकायत करना तो बड़ी साधारन बात है लेकिन इसके खिलाफ हम खड़े हो सकते हैं ये आपने एक हांसला पैदा किया है ये मैंने देखा अलग-लग जगें पर और मैं समझता हूँ कि इस पहले 18 दिन की ये बहुत बड़ी उपलब्दी है कुछ लोग कह सकते हैं कि 18 दिन में कुछ नहीं हुआ कोई नहीं आया मांग को मानना तो दूर सरकार ने अपना एक प्रतिनिदी भी नहीं भेजा आप लोगों के पास जो दो सिंपल बात थी CBI जाच हो और जाच होने तक इन परिक्षाओं पे स्टे दिया जाए तो साधारन बात थी कोई बड़ी मांग नहीं थी कोई सरकार थोड़ी सी भी संबेदन शीर होती तो इसको मान लेती इसकी बजाय तिकडम हुई जूट बोले गए तमाम किसम की अभी भी चल रहा है CBI जाच हो गई है अब बता दीजे क्या हुआ है सब संतुष्थ हो जाएंगे लेकिन नहीं हुआ है अठारा दिन में ना तो बात मानी गई ना कोई सुनने आया इसके बाद भी आप लोग डटे रहे पताने क्या कुछ कहा गया, पार्टी के एजेंट हैं, जबर्दस्ती किये गए हैं, किसी कोजिंग सेंटर द्वारा बैठाए गए हैं इस सारे जूट को आपने नका रहा, जबकि तमाम किसम की चीजें हो रही थी जैपुर में लड़कियों के उपर बदसलू की हुई, कल परसों पटना में दारोगा के सवाल के उपर बहां लाठियां चली लेकिन आप इस देश में युवाओं के आक्रोश का और न्याए के लिए युवाओं की मांग की आवाज के रूप में सामने आए हैं मुझे पता लगा, कल आपने एक बड़ा फैसला लिया है, पैसला लिया है कि अब इस आंदूलन को एक चरण ऊपर लेके जाएंगे 31 तारीख को 31 मार्च को हला बोल का कारेक्रम दिल्ली में आवजित करेंगे मैं आपके फैसले को फिर सेल्यूट करता हूँ बहुत बड़ा फैसला आपने लिया है, यानि कि आंदूलन, याद है मैंने पहले से आपको कहा था गुझरात के नमनिर्मान आंदूलन में यही हुआ था, छोटी मांग से शुरू हुआ था, सरकार मान लेती तो वही खतम हो जाता सरकार ने नहीं माना, तो वह आंदूलन बढ़ता गया, एक एक कदम आगे गया, आपके आंदूलन ने भी एक बड़ा कदम आगे उठाया है अब सिरफ ऐस ऐसी नहीं, तमाम सरकारी नौकरीों में जिस किसम की दांदले बाजी है, सरकारी नौकरीों को जिस किसम से खतम करने की साज़िश की जा रही है और इस देश के शिक्षित युवक युवती को जिस तरह से अनिश्य और अंधकार में धगेला जा रहा है उस सब के विरुद्ध आक्रोष का प्रतीग बन गया है 31 तारीक हला बोल दिल्ली का आपने फैसला लिया है फैसला सही लिया है लेकिन खाली फैसला करके अगले पंद्रे दिन बैठना नहीं है अब फेस्बुक पे लिखना है मैसेज लिखने है वाटसैप पे संदेश भेजना है अगर आप दिल्ली में हैं मुकरजी नगर में हैं तो वापिस जाके जहां से आए हैं इलाबाद से, बिहार से, भोपाल से, राजस्तान से, वहाँ जाईए, साथियों को जोड़िए, सब के साथ योजना बनाईए, फोन कीजिए हर तरह से ये संपर्क भेजना है, हर तरह से मैसेज भेजना है, हर चैनल के थ्रू ये मैसेज भेजना है 31 तारीख को दिल्ली आओ दिल्ली चलो खला बोलो 31 तारीख को आप आईएगा मैं पहले दिन से आपके साथ रहा हूँ हर वक्त रहा हूँ इस बीच मैं घुमूँगा देश भर में आपका संदेशा भी लेके जाऊँगा लेकिन 31 तारीख को आपके साथ जरूर रहूँगा इंतजार रहेगा बहुत बड़े संघर्ष में एक कदम और आपने उठाया है अभी जीत हासिल नहीं हुई है लेकिन बड़ी जीत की तरफ हम हो अग्रसर हैं बहुत बड़े संघर्ष में हैं मैं आपके साथ हूँ 31 को मिलेंगे आएंगे ना आप मुझे इंजार रहेगा शुक्रिया